So welcome to today's video. आज हम शुरू करेंगे वाक्प्रचार फ्रॉम Kasturi Marathi। वाक्प्रचार क्या होते हैं? ये हमें हमारी फीलिंग्स को, हमारी इमोशंस को ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो चलो सबसे पहले देखते हैं अचंबा वाटणे, यानी क्या? आश्चर्य वाटणे, to get surprised. It's in a positive note कि आपको किसी चीज़ से एक्सपेक्टेशन ना हो और आपको वो चीज़ मिल जाए या पता चल जाए। मला चित्रकला स्पर्धेत पहिले बक्षीस मिळाले, त्याचा मला अतिशय अचंबा वाटला। आप इसकी जगह कुछ और भी यूज़ कर सकते हो। बाबांनी मला नवीन सायकल घेऊन दिली, त्याचा मला अचंबा वाटला। You are not expecting it but you got it. दूसरा है उतराई होणे, ऋणातून मुक्त होणे। जनरली ये हम किसी को बहुत सारा thank बोलने के लिए, दिल से थैंकफुल जब हम होते हैं तब हम इसे यूज़ करते हैं। उतराई होने, जैसे कि आपके जो गुरु जी ने या फिर आपके टीचर्स ने जो आपको ज्ञान दिया है उसके लिए, आपकी मम्मी के लिए, आपके मम्मी पापा जो आपके लिए काम करते हैं उससे आप कभी फ्री हो सकते हो क्या? उनके बहुत फेवर्स होते हैं हमारे ऊपर। तो इसका मतलब होता है ऋणातून मुक्त होणे। आपण आई वडिलांच्या उपकारातून कधीच उतराई होऊ शकत नाही। नेक्स्ट है कबूल करने, मान्य करने, किसी चीज़ को एक्सेप्ट करना। जनरली ये कब होता है? जब आप किसी के, अ, किसी ने कोई बात बोल दी और आपने उसको एक्सेप्ट किया। You are not willing to accept it but या you did. अनुजाने आपली चूक कबूल केली। ओके, कुछ गलती हो गई होगी उससे। चिडीचूप होणे, अगदी शांत होणे। थंडीच्या दिवसात संध्याकाळी लवकर चिडीचूप होते। मीन्स ठंडी के दिनों में जब शाम को, जैसे ठंडी का मौसम आ गया तो सब लोग क्या करते हैं, अपने अपने घरों में जाके और, अ, अच्छे गर्म कपड़े वगैरह पहन के बैठ जाते हैं। इसका और एक हम कर सकते हैं, जैसे कि, अ, सर आल्यानंतर पूर्ण मुलं चिडीचूप झालेत, right? So you can use it like that. Next देखते हैं डोळे उघडणे, योग्य गोष्ट समजणे। डोळे उघडणे मीन्स इसको लिटरली नहीं लेना है आपने कि जैसे आंखें खुल गई तो क्या पता, कोई चीज़ आपको अच्छे से पता चल गई हो तो हम उसको क्या बोलते हैं, डोळे उघडणे। सरांनी मला अभ्यासाची पद्धत सांगितल्यावर माझे डोळे उघडले, कि आप अब उस चीज़ को सोच समझ के करोगे।
नेक्स्ट है तोंडचे पाणी पळणे, खूप घाबरणे. मला खेळताना साप दिसला आणि माझ्या तोंडचे पाणी पळाले. कभी कभी हम बहुत डर जाते हैं, समझ में नहीं आता क्या करें, जैसे मुंह सूख जाता है, होठ सूख जाते हैं, राइट, गला सूख जाता है, तो उस तरीके से इसको यूज़ किया जाता है, तोंडचे पाणी पळणे. धडे देणे मीन्स शिकवणे. शिवाजी महाराजांना त्यांच्या गुरुने तलवारीचे धडे दिले. धडे देणे मीन्स किसी को teaching करना कुछ अच्छे तरीके से. धड़ा मतलब क्या? Lesson. I teach you a lesson, right. नेम नसणे, निश्चित नसणे. किसी चीज़ को लाइक यू नो वो ऐसे पक्का नहीं है, उसका फिक्स नहीं है. जैसे कि पाऊस कधी येईल याचा काही नेम नाही. हमने देखा है बारिश कभी भी शुरू हो जाती है, सुबह शाम दोपहर, तो उसका कोई ऐसा फिक्स टाइमिंग नहीं होता है. फळ मिळणे, केलेल्या कामाचा लाभ मिळणे. जो आपने कुछ काम किया है उसका आपको फायदा मिल जाए. भरपूर मेहनत केल्यानंतर फळ मिळतेच. मन वळवणे, समजूत घालणे. काकूने दिशाचे मन वळवून अभ्यासाला बसवले. भार पडणे, जबाबदारी पडणे. राजाच्या मृत्यूनंतर राजकुमारावर सगळा भार पडला, राईट. लळा लावणे, माया लावणे. माझी आजी माझ्या मैत्रिणींना पण लळा लावते. लळा कसं लावतात? किसी से हम अच्छे से बात करते हैं प्यार से, तो क्या हो जाता है, उसे अफेक्शन हो जाता है हमसे, तो उसे कहते हैं लळा लावणे. हातभार लावणे, मदत करणे. किसी को हेल्प करना मतलब क्या, हातभार लावणे. सुट्टी असली की मी माझ्या बाबांना दुकानात हातभार लावतो, मतलब क्या, हम उनको हेल्प करते हैं. हाल होणे, खूप त्रास होणे. पावसाळ्यात गरिबांचे खूप हाल होतात. हुरूप येणे, उत्साह येणे. भारत माता की जय म्हणताच सैनिकांना हुरूप आला. Okay, so we'll stop over here. Thank you so much and please subscribe.